Good morning viewers, welcome to back our channel. आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और हमेशा ही ऐसे खुश रहिएगा। आज का यूज़फुल वीडियो एंड तक देखिएगा, आपके बहुत ज़्यादा ये काम आएगा और आपके बहुत सारे पैसों की बचत करेगा। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो। पहला यूज़फुल टिप मेरा स्लीपर से जुड़ा हुआ है। ये जो डेली यूज़ के स्लीपर होते हैं ना, कोशिश कीजिएगा जब भी आप इसे मार्केट से लेकर आए ऐसे कलर का चुनाव करें जो कि गंदे जल्दी से ना होते हो या लाइट कलर ना हो। जैसे ये पीला कलर हुआ, सफ़ेद हुआ, क्रीम हुआ, इस कलर के चप्पल या जो डेली वेयर स्लीपर है वो ना खरीदे। अब ये मेरे बच्चे के चप्पल हैं, वो इसे पहनना पसंद नहीं करता है। अगर एक दो बार भी पहन ले उसके बाद में बिल्कुल नहीं पहनता है, कारण है ये गंदे हो जाते हैं। तो यहाँ मैं आपको दो तरीके बता सकती हूँ कि आप इसे हार्पिक से क्लीन कर लीजिए, कोलगेट से क्लीन कर लीजिए, पर मत कीजिएगा, ये ना महंगे आते हैं। अब मैं आपको अगर कोई ट्रिक बता रही हूँ और उसमें अगर आपका पैसा खर्च होता है तो वो ट्रिक नहीं होती है, वो पैसे की वेस्टेज होती है। तो देखिए, बिना पैसे खर्च करे भी आप इसे क्लीन कर सकते हैं। अक्सर जो नहाने वाले साबुन होते हैं थोड़े बहुत बच जाते हैं जिसका यूज़ नहीं आता है, तो आप ना ऐसे टुकड़ों को बिल्कुल ना फेंकें, इसका यूज़ कर सकते हैं आप स्लीपर को क्लीन करने के लिए। जो नहाने वाला साबुन होता है ना, वो चिकनाहट और गंदगी को साफ करने के लिए अच्छे से काम करता है। तो ये जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं ना, मैं इसे कभी नहीं फेंकती हूँ और जो डेली वेयर के स्लीपर है मैं इसी से क्लीन करती हूँ। हम जो बड़े होते हैं, हम लोग क्या करते हैं, जब भी नहाना वगैरह जाते हैं ना, तब ये स्लीपर पहन के अगर नहाएंगे तब ना ये हाथों हाथ ही क्लीन हो जाते हैं। पर बच्चे ये स्लीपर नहीं पहनते हैं, उनको जब कहीं बाहर जाना होता है तभी पहनते हैं। तब ना आप इस नहाने वाले साबुन का यूज़ करते हुए इस स्लीपर को घर पे ही अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने कहा आपको, कभी भी लाइट कलर के डेली वेयर स्लीपर ना खरीदें, डार्क कलर के ब्राउन हुआ, ब्लैक हुआ, एस कलर के आप स्लीपर खरीदें जो कि वेयर करने में आसान होते हैं और जल्दी से गंदे नहीं होते हैं। अगला यूजफुल हैक के लिए मैं एक छोटा सा कटोरी ले रही हूँ। ये हैक ना आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा, तो वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। इसके लिए मैंने यूज़ किया है कोलगेट। हमें यहाँ वाइट वाला टूथपेस्ट चाहिए, अगर आप कोई और सा यूज़ करते हैं तो उसको भी आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो दो बार में हम जितना टूथपेस्ट यूज़ करते हैं ब्रश करने के लिए, उतना हमने एक बाउल के अंदर ले लेना है। इसके बाद में हमें लेना है यहाँ पे सरसों का तेल। देखिए, हर चीज़ हम आपको मेजरमेंट से बता रहे हैं, इसलिए यहाँ चम्मच का यूज़ किया है। दो बार में जितना ब्रश करते हैं उतना हमने टूथपेस्ट लेना है, एक चम्मच इतना यहाँ पर हमने सरसों का तेल लेना है। मैं यहाँ आपको एक घरेलू रेमेडी बना के बता रही हूँ जो आपकी गर्मियों के सीज़न में बहुत ज़्यादा काम आएगी। और तीसरी चीज़ हम यहाँ ले रहे हैं ग्लिसरीन। अगर आपके पास वैसलीन है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल में हमारे पास ग्लिसरीन है तो हम इसका यूज़ करके आपको दिखा रहे हैं। तो जितना हमने सरसों का तेल लिया है उतना ही हमने यहाँ ग्लिसरीन भी लेना है। जो ग्लिसरीन होता है ना, वो हमारे स्किन को सुपर सॉफ्ट बना के रखता है और जो कोलगेट है वो दाग धब्बों को अच्छे से रिमूव कर देता है। सरसों का तेल इसलिए हमने यूज़ किया है कि क्या होता है, जब हम कोलगेट को यूज़ करते हैं ना, तो हमारी स्किन थोड़े दिन बाद में रफ होने स्टार्ट हो जाती है या उस जगह से इचिंग होना स्टार्ट हो जाती है। तो सरसों का तेल वो इचिंग नहीं होने देगा। आपने अच्छे से इन तीनों चीज़ों को ऐड करना है, मिक्स कर लेना है, एक क्रीम का फॉर्म जैसे बन के रेडी हो जाएगा।
इसका यूज़ करना है हमें हमारे पैरों के ऊपर। मैं बच्चों का पैर आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए, गर्मी के मौसम में भी पैर फटते हैं। मैं आगे आपको वीडियो में बताऊँगी, तो आप वीडियो में बने रहिएगा। आप देख सकते हैं जो बच्चे के पैर होते हैं ये सुपर सॉफ्ट होते हैं, तो ये बच्चों के पैर के लिए नहीं है ट्रिक, ये बड़ों के बच्चों के लिए है। ये है मेरे पैर। गर्मियों का मौसम आते ही मेरे पैर बहुत ज़्यादा फटते हैं। ऐसा नहीं है कि ये ठंड में फटते हैं, पता नहीं क्यों ये सिर्फ गर्मी में ही फटते हैं। ठंड में बिल्कुल मेरे पैर अच्छे रहते हैं, बारिश में भी अच्छे रहते हैं, पर गर्मी में ही फटते हैं। कारण है, और बहुत सारे लोगों को शायद ये होता भी है। गर्मी में जब हम बिना चप्पल के टाइल्स पे चलते हैं या बाहर गार्डन में बिना चप्पल के हम अगर मिट्टी पे चल जाएं तो हमारे पैर जो होते हैं उनकी स्किन ख़राब हो जाती है, इस तरीके से फटने लग जाते हैं। मेरे पैरों की हालत आप देख सकते हैं काफ़ी बुरी है। मैंने इन्हें क्लीन भी नहीं किया है क्योंकि मुझे आपको दिखाना ही था कि पैरों की हालत कितनी ज़्यादा बुरी है। अगर आपके पैर भी ऐसे होते हैं तो ये वाला क्रीम घर पर बनाइए, इसे आप अप्लाई कीजिए, एक बार में ही आपको रिजल्ट दिखेगा। मैं ये तो नहीं कहती कि हंड्रेड परसेंट दिखेगा, पर हाँ काफ़ी हद तक आपके जो पैर है वो क्लीन हो जाएंगे। आपने ये क्रीम अप्लाई करना है, आपने इसे तब तक मसाज करना है जब तक कि ये अच्छे से स्किन के अंदर ना चले जाए या आपको ऐसा लगे कि हाँ ये अच्छे से ऑब्जर्व हो गई है, तब तक आपने मसाज करने हैं। मुझे यहाँ पर लगभग छः मिनट के आसपास टाइम लगा। अच्छे से मैंने इसको बढ़िया से मसाज किया, जितना क्रीम था वो अच्छे से स्किन ने ऑब्जर्व कर लिया। कोलगेट ने इसके अंदर जितने भी दाग धब्बे थे वो हटा दिए। इसके बाद में मैंने कपड़े से अच्छे से बढ़िया से इसे वाइप किया है और अभी देखिए मैं आपको पैर दिखा रही हूँ। तो इसके जो क्रैक हिल्स के बीच में जो भी गंदगी थी वो सारी की सारी रिमूव हो चुकी है। ज़्यादातर जो पैर फटने का कारण है वो यही होता है कि धूल मिट्टी स्किन के अंदर चली जाती है। अभी भी यहाँ पर जो स्किन है या फटी हुई जो एड़ी है वो ठीक नहीं हुई है। इसे रिपेयर होने में लगभग यहाँ मुझे तीन दिन का टाइम लग गया, तो एक बार में मुझे इतना इसका रिजल्ट मिला है। तीन दिन बाद के पैर में आपको दिखा रही हूँ और ये देखिए जितनी स्किन फटी हुई थी ना वो अच्छे से बढ़िया से निकल गई थी। आपने इस क्रीम को डेली रात में लगाना है, पैरों पर रहने दीजिएगा, रात भर ही क्रीम काम करेगी। आप भी मार्केट से दवाई लेकर आते हैं तो एक बार इस ट्रिक को यूज़ करके देखिएगा, आपको बराबर रिजल्ट मिलेगा। और हफ्ते में तीन बार अप्लाई करेंगे तो पूरी गर्मी या कोई सब सीज़न जब आपकी एड़ियाँ फटती है वो बिल्कुल भी नहीं फटेगी। आप मेरे पैरों को देख सकते हैं, ये तीन दिन के बाद का रिजल्ट मैं आपको दिखा रही हूँ। तीन दिन तक मुझे लगाना पड़ा तब जाके मुझे इसका परफेक्ट रिजल्ट मिला है। अगला यूजफुल हैक मेरा केले से जुड़ा हुआ है। ये जो केला होता है ना हर सीज़न में हमारे घर में आता है। केला अगर लाते ही जल्दी ख़राब हो जाता है, दो दिन भी नहीं चलता है, तो आप इस तरीके से रस्सी इसमें अटका लीजिए। इसके बाद में आप किसी भी जगह पे इसे हैंग कर सकते हैं। कोशिश कीजिएगा जो केला आप मार्केट से लेकर आते हैं वो पूरी तरीके से पका हुआ ना लेकर आए, क्योंकि जितना जल्दी पका हुआ केला पक के ख़राब हो जाता है ना उतनी जल्दी कच्चा केला नहीं होता है। हल्का सा कच्चा केला रहेगा चलेगा, वो दो तीन दिन में आराम से पक जाएगा। वैसे अभी तो इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है कि एक ही दिन में केले पक जाते हैं, तो हम ये केला लेने के बाद अक्सर इस तरीके से रस्सी से टांग देते हैं।
आपने इस ट्रिक का यूज़ केले वालों को करते हुए देखा होगा। आपने देख रहे होंगे इस केले में दाग है। आप हमेशा केला लेते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि केले में इस तरीके से बारीक बारीक दाग हो। जिस केले में इस तरह के दाग होते हैं वो केले नेचुरली मीठे होते हैं। तो आप ना केले लेते वक्त इस तरह के दागों पर भी ध्यान दें कि उसमें बारीक बारीक छोटे से दाग होने चाहिए और लाते ही अगर केला बहुत जल्दी ख़राब हो रहा है, वैसे तो गर्मी का मौसम है तो केले एक दिन भी नहीं चल पाते हैं, जल्दी ख़राब हो जाते हैं, तो हमेशा रस्सी से इस तरीके से हैंग करके रखें। बात कर लेते हैं केले के छिलके के बारे में। केले तो हमने खाने में यूज़ कर लिए, पर इस छिलके का हम यूज़ नहीं करते हैं, अक्सर डस्टबिन में फेंक देते हैं। इस केले के छिलके का हम यूज़ कर सकते हैं और ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। तो ये दो के जी केले के छिलके हैं, लगभग तीन लीटर पानी में मैंने इसे डाला है। डालने के बाद कम से कम बारह घंटे के लिए आप इसके अंदर रहने दीजिएगा। अभी मुझे तीन ही घंटे हुए हैं इसमें रखे हुए, पर मुझे आपको बताना था इसलिए मैं इसको यूज़ करके आपको बताऊँगी। तो अभी आप देख सकते हैं केले के छिलके बिल्कुल ही फ्रेश है। इस तरीके से आप डाल देंगे ना पानी के अंदर, कुछ एक्स्ट्रा ऐड नहीं करना है। इसके अंदर जितना भी गुण है वो सारा का सारा पानी के अंदर आ जाएगा। आप इसे यहाँ पर 24 घंटे से ज़्यादा मत रखिएगा, नहीं तो उसके बाद में इसमें से बदबू आने लग जाएगी और ये फर्टिलाइज़र का काम नहीं करेंगे। तो मुझे भी आपको दिखाना है, इसलिए मैं हाथों से ही इसको इस तरीके से मैश कर रही हूँ ताकि इसके अंदर के जितने भी गुण हैं वो सारे के सारे पानी में चले जाए। चलिए इसका यूज़ करके मैं आपको बताऊँगी कहाँ ये यूज़ होता है, क्या इसका फ़ायदा होता है। और आपको अगर छिलके इस तरीके से पानी में गलाना पसंद नहीं है तो सीधे छिलके का ही हम कैसे यूज़ करें। तो यहाँ मैं ले आई हूँ इसे गार्डन में और देखिए ये है एक पानी का मग्गा। आप चाहें तो यहाँ स्टेनर का यूज़ कर सकते हैं और इसे छान भी सकते हैं। वैसे हम डायरेक्ट इसे गमले में भी दे सकते हैं, पौधों को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होता है, पर चाहे तो आप इसे छान भी सकते हैं। ये पानी हर प्लांट को देने के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसमें सारे वो गुण होते हैं जो एक पौधे की बढ़त के लिए ज़रूरी होते हैं। तो यहाँ मैं आपको मग्गे में निकाल के दिखा रही हूँ। तो पूरा मग्गा एक ही प्लांट को नहीं देना है आपने, आधा आधा गिलास या एक ही गिलास इतना पानी हमने प्लांट को देना है। ये बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र है जो आपके प्लांट की ग्रोथ करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। फ्री का है, ज़रूर यूज़ करके देखिएगा, कोई पैसा आपने बिल्कुल खर्च नहीं किया है। बस जो चीज़ हम कचरे में फेंक रहे हैं ना वो हमारे यूज़ आ रही है। आप में से ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो इस तरीके से फर्टिलाइज़र बनाना पसंद नहीं करते हैं। अगर आपको केले के छिलके से फर्टिलाइज़र बनाना पसंद नहीं है तो आप डायरेक्ट केले के छिलका भी इसके अंदर डाल सकते हैं। ये मनी प्लांट है, लगभग चार महीने पहले मैंने कटिंग करके इसे डाला था विंटर सीजन में और अभी देखिए इनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छे से बढ़िया चल रही है। जब मैं फर्टिलाइज़र नहीं बना पाती हूँ तो केले के छिलके इकट्ठे करती हूँ और डायरेक्ट ही प्लांट के अंदर डाल देती हूँ। ये देखिए आप देख सकते हैं मैंने डायरेक्ट का डायरेक्ट पूरा छिलका ही इसके अंदर डाल दिया है। ये सूखेगा, इसके अंदर जितने भी गुण हैं वो सारे के सारे वापस पौधे में चले जाते हैं। जैसे जैसे आप पानी देंगे ये छिलका गलते हुए डायरेक्ट मिट्टी में मिल जाएगा। फ्रूट का मनी प्लांट जल्दी से बढ़ता नहीं है या बढ़ते बढ़ते रुक जाता है, पत्ते पीले हो रहे हैं, तब आप यहाँ पर केले के छिलके का बराबर यूज़ कर सकते हैं और आप देख सकते हैं प्लांट की बहुत अच्छे से बढ़िया से ग्रोथ हो रही है। चलिए मिलते हैं अगली ऐसी यूज़फुल वीडियो में जो आपके घर और किचन के काम को आसान बनाए। तब तक अपना ध्यान रखिएगा। देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।